हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ paneer khurchan की recipe. ये बहुत ही स्वादिष्ट है और आसानी से बन जाने वाली रेसिपी है। तो चलिए आज की ये रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए हमें दो प्याज, एक शिमला मिर्च और एक टमाटर चाहिए। इसे अच्छी तरह धोकर बारीक काट लेंगे। गैस पर एक पैन रखेंगे, उसमें आप तीन चम्मच तेल डालें। तेल जब अच्छी तरह गर्म हो जाए तो वन फोर्थ चम्मच जीरा डालेंगे और उसे चटकने देंगे। अब इसमें दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। इसमें कटे हुए बारीक प्याज को डाल दें और इन्हें हमें फ्राई करना है। गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन कलर का होने तक फ्राई करना है। अब इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे भी प्याज के साथ दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे। अब इसमें कटे हुए टमाटर को डाल देंगे। टमाटर को हमें अच्छी तरह पकाना है। टमाटर हमारे पक चुके हैं। तब इसमें शिमला मिर्च को डालेंगे। शिमला मिर्च को भी हमें थोड़ी देर भून लेना है। इसे करीब चार से पाँच मिनट तक हमें लो मीडियम फ्लेम पर भूनना है, जिससे शिमला मिर्च थोड़े सॉफ्ट हो जाए। अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें। इस तरह हमारे सब्ज़ी की अच्छी भुनाई हो चुकी है। अब इसमें हम अपने कुछ मसालों को डालेंगे। इसमें वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच सांभर मसाला डालेंगे। इस सब्ज़ी में हमें सांभर मसाला ही डालना है, जिससे इस सब्ज़ी का कुछ अलग ही टेस्ट आएगा। इसमें दो चम्मच पानी डाल दें, जिससे मसाले हमारा जले ना और मसालों को हमें अच्छी तरह भून लेना है। गैस का फ्लेम लो कर दे और इसे ढक कर दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दें। इधर पनीर को छोटे छोटे पीस में काट लेंगे। पनीर को हमें बिल्कुल छोटे पीस में काटना है। एक बार ढक्कन हटाकर मसालों को चला दे।
मसाले हमारे अच्छी तरह भून चुके हैं। अब इसमें पनीर के पीसेस को डाल देंगे और इसे भी मसालों के साथ भून लेंगे। इसे हमें पाँच से छः मिनट तक भूनना है, जिससे पनीर में मसालों का फ्लेवर चला जाए। अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। सब्जी हमारी अच्छी तरह भून चुकी है और इसमें से तेल भी रिलीज़ हो चुका है। अब इसके ऊपर धनिया पत्ता डालेंगे। आप यहाँ धनिया पत्ता को स्किप भी कर सकते हैं और एक बार इसे मिला लेंगे। इस तरह paneer khurchan हमारी बनकर तैयार हो गई है। इस सब्जी को आप रोटी या पराठा के साथ इंजॉय करें। अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छी लग रही है। अब मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.